हाँ जी, सभी को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय सिया राम। कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप एकदम अच्छे हो और अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए जिस रास्ते को आपने चूज़ किया है उस रास्ते पर आप ईमानदारी से चल रहे हो, ये मेरी होप है, मुझे आशा है। तो आज मैं वापस हाजिर हो गया हूँ 11 October का Current Affairs लेकर आप सभी के सामने एक नई ऊर्जा और एक नए जोश के साथ। इस क्लास में आप सभी को पता ही है, लेकिन कुछ नए मेंबर जुड़ते हैं तो उनको बता दें कि अपन राजस्थान और इंडिया और वर्ल्ड तीनों के क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और कचरा अपन ज़्यादा इकट्ठा नहीं करते कि अपन क्वांटिटी पर विश्वास करें, अपन करते हैं क्वालिटी पर विश्वास। भले ही पाँच ही क्वेश्चन आए, लेकिन वो क्वेश्चन ऐसे आने चाहिए कि आपको पढ़कर मज़ा आए, ऐसा लगे कि हाँ जब कुछ ना कुछ पढ़ा है। तो इस तरीके से वो क्लास है अपन बना कर लाते हैं और उससे रिलेटेड फैक्ट है और हिस्ट्री सारी कुछ अपन डिस्कस करते हैं। तो आप एंड तक बने रहिएगा। एंड में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे, जैसा कि पिछले दो दिनों से अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, सभी लोग बढ़ चढ़कर आंसर दे रहे हैं, विद फैक्ट के साथ दे रहे हैं। तो जो नए मेंबर जुड़ते हैं तो ऐसे ही आगे भी आप भी आंसर देते रहिएगा और मुझे आपके क्वेश्चन का जो मैं पूछता हूँ उसका आंसर आपसे जानने का मैं इच्छुक रहता हूँ। तो I hope आप ये क्लास एंड तक देखोगे और अपने दोस्तों के पास शेयर करोगे। तो चलो अब अपन फटाफट है वो कल क्या पढ़ा एक बार वो रिवीजन कर लेते हैं। देखो पहला कल का पहला क्वेश्चन था कि ई क्रूज सर्विस का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो अजमेर के अन्ना सागर में किया गया। ग्यारह सौ सैंतीस में अर्णोराज ने अन्ना सागर झील का निर्माण कराया था। वन नेशन वन स्टूडेंट के तहत है विद्यार्थियों के लिए अपार कार्ड है वो लॉन्च किया गया। अपार की मैंने फुल फॉर्म बताई थी, तो ये ध्यान में रखना, बारह डिजिट का इसमें नंबर आएगा, आईडी कार्ड है ये। राजस्थान का पहला पेपरलेस बजट है वो दो हज़ार इक्कीस बाईस में लॉन्च किया गया था, ये भी आपको ध्यान में रखना है। और गुजरात का सांस्कृतिक महोत्सव ये उत्सव है वो मैंने नवरात्रा, जन्माष्टमी, कच्छ और उत्तरायण बताया था आपको। और अखिल भारतीय पिकल बॉल चैंपियनशिप की मेजबानी आपने प्यारो भारत करेगो। और शक्ति वंदन टू पॉइंट जीरो अभियान है वो किससे संबंधित है? तो महिलाओं और बच्चियों से संबंधित है। ये अपने को क्या रखना है, थोड़ा सा ध्यान में रखना है। तो चलो अब अपन आज के पहले क्वेश्चन पर चलते हैं और पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा स्क्रीन पर कि हाल ही में चर्चा में रहा दिलावर सती कांड, दिलावर सती कांड है ये, सती नहीं सती कांड है, वो किस वर्ष हुआ था? देखो अभी हाल ही में जो उस टाइम यह चर्चा, अब ये चर्चा में आ गया है और ये है इतिहास हिस्ट्री का क्वेश्चन। तो ये किस वर्ष हुआ था सबसे पहले तो देखते हैं। तो ये उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर हुआ था। कब? उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर हुआ था। और ये जो सीकर के दिलावर गांव के अंदर हुआ था। कहाँ? सीकर के दिलावर गांव के अंदर हुआ था उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर। और ये राजस्थान के सती प्रथा का, सती कांड का ये लास्ट है, वो क्या बोलते हैं, केस आया था ऐसा, और इस केस के बाद में है वो सरकार भी अलर्ट हो गई थी और उससे पहले ही बंद करवा दिया गया। अंग्रेजों के समय कुछ काम है वो जैसे ये प्रथाएं है ना, कुप्रथाएं, उनमें अंग्रेजों का सहयोग अच्छा है। डलहौजी ने ये सबसे पहले प्रयास किया था, याद है तो बूंदी रियासत ने सती प्रथा पर सबसे पहले है वो रोक लगाई थी, तो ये ध्यान में रखना है। तो ये उन्नीस सौ सत्तासी में, अब देखो ये चर्चा में क्यों आया, तो देखो इसमें ये जो इसकी डेथ हुई थी तो इसमें सती जिनका नाम रूप कंवर था, मालसी के मर जाने के बाद में इस पर इसकी इनकी चिता पर है वो जिंदा सोकर जला लिया था खुद को, मतलब जला दिया था जिन उनके साथ में। तो और इसकी तेरहवीं पर, जैसे अपन बोलते हैं ना बारह बारह करनो बान तेरह, तेरहवीं पर चुनरी महोत्सव का आयोजन किया गया, तो ये चर्चा में आ गया। फिर अगले साल वापस है वो, जैसे पुण्यतिथि आती है तो उस टाइम वापस प्रोग्राम हुआ, तो इस टाइम उस वक्त है वो पैंतालीस लोगों को है वो गिरफ्तार किया गया था, उनमें से कुछ लोगों की जान चली गई और कुछ लोगों को अभी रिहा किया गया है, इसलिए ये क्या है चर्चा में आ गया है। तो आपको ये ध्यान में रखना है। ओके, दिलावर सती कांड ये जो सीकर गांव के अंदर हुआ था और ये अपने प्रदेश का राजस्थान को सबसे लास्ट सती कांड था, मतलब इसके बाद में कोई केस नहीं आया। नेक्स्ट क्वेश्चन कि हाल ही में रतन टाटा जी का निधन हो गया है, वे कौन थे? देखो रतन टाटा जी ये महान शख्सियत थे और ये भारत का कोई शायद ही ऐसा घर होगा, मैं तो बोलता हूँ कोई ऐसा घर नहीं है जिनमें टाटा का कुछ ना कुछ सामान नहीं है। नमक से लेकर बड़ी से बड़ी कुछ भी ले लो, चाहे सोना ले लो, चांदी ले लो, गाड़ी ले लो, महंगी ले लो और सस्ती ले लो, कुछ भी ले लो, सबके अंदर टाटा का नाम है। वो कहते हैं ना कि मृत्यु जीवन की सच्चाई है, एक दिन जो इस संसार में आया है वो सबको जाना है, हम सबको जाना है। तो जाना तो है लेकिन अपने को काम ऐसे करके जाना है कि सभी के दिलों में राज रहे। तो इनका जन्म उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर हुआ, लेकिन ये सबके दिलों में राज करेंगे, ये सबके दिलों से बाहर निकलने वाले नहीं है जनाब, ये लाइफ टाइम रहेंगे। भले ही आज ये इनके देह से है वो आत्मा अलग हो गई, लेकिन सबके दिलों में ये छा गए हैं और ये भारत ने अपना अमूल्य रत्न है वो खो दिया। नौ अक्टूबर को इन ये मुंबई के हॉस्पिटल में अंतिम सांस ली। और ये आपके सभी के सामने पूरी डिटेल इनकी है कि दो हज़ार आठ में इन्हें पद्म विभूषण मिला था और ये पहली की कार इन्होंने इंडिगो बनाई थी। फिर फोर्ड के जो बिल है उनके पास में गए तो उन्होंने इनकी बेइज्जती की तो कुछ नहीं बोला उनको। नौ साल के बाद में उन्हीं की जगुआर और रेंज रोवर को क्या कर लिया इन्होंने, खरीद लिया था। तो इनसे इनकी लाइफ से हमें बहुत कुछ चीज़ें हैं वो सीखने के मिलती है कि चुपचाप अपने को क्या करनी चाहिए, बस मेहनत करते रहना चाहिए, सफलता शोर मचा दे ऐसा काम करना चाहिए। तो ये उद्योगपति थे, आप सभी को पता है उद्योगपति। तो रतन टाटा जी उद्योगपति थे जिनका अभी नौ अक्टूबर को छियासी साल के थे और इनका देहांत हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन कि राजस्थान में बीमारी बीमार पशुओं के इलाज के लिए उन्नीस सौ बासठ या nine one nine six two helpline number का लोकार्पण किया गया है। ये कहाँ से किया गया? देखो, इंसान जब बीमार होता है तब उनके रिलेटिव है वो सब लेकर भागते हैं, लेकिन हम इंसान इतने स्वार्थी हैं कि जब हमारे कोई आसपास पशु जानवर जब बीमार होता है तो हम उसकी तरफ नहीं देखते, वो चाहिए तड़प तड़प के अपनी जान ही क्यों गंवा दे, सब बस अपनी अपनी लाइफ में बिजी रहते हैं। तो इसलिए सरकार ने कहा कि आपको कुछ नहीं करना, बस आप है वो हमें मिस्ड कॉल दे दीजिए, किसी भी जीना जानवर का है वो पशुओं का कोई भी तबीयत खराब हो या कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें मिस्ड कॉल दे दीजिए और लोकेशन बता दीजिए, एड्रेस बता दीजिए, वहाँ पर है वो सरकार की टीम पहुँच जाएगी। तो इसका शुभारंभ है वो जयपुर से किया गया, जयपुर के जामडोली से किया गया और ये बहुत ही अच्छी पहल है और हमें भी पशुओं के बारे में थोड़ा सोचना चाहिए, उन बेजुबान जानवरों को शोषण नहीं करना चाहिए और मांसाहारी चीज़ों से भी हमें क्या रहना चाहिए, दूर रहना चाहिए। जामडोली जो 9 अक्टूबर से इसका शुभारंभ किया गया और जामडोली कहाँ पर पड़ती है, जयपुर में, और किसके द्वारा किया गया तो याद रख लेना, पशु डेयरी डेयरी व पशुपालन मंत्री कौन है, तो जोराराम कुमावत जी है, इन्होंने लोकार्पण किया। और जयपुर जिन्हें 2019 में वर्ल्ड हेरिटेज सिटी का दर्जा मिला, जयपुर गुलाबी नगरी और अपने प्यारे राजस्थान की राजधानी है, सबको पता है। और यहाँ पर याद रख लेना, अपन ने जो क्वेश्चन डिस्कस किए वो देखते हैं कि 2025 के अंदर मार्च के अंदर है वो 7 से 9 मार्च को है 2025 के अंदर पहली बार है वो आईफा का आईफा अवार्ड है वो अपने राजस्थान के जयपुर में ही होगा। और तेरहवें डोमेस्टिक मार्ट का आयोजन भी राजस्थान में होगा। राइजिंग राजस्थान का भी इन्वेस्टमेंट है, इसका भी 2025 के अंदर है वो जयपुर के अंदर ही होगा, जयपुर के राजस्थान के अंदर ही होगा। तो ये आपको ध्यान में रखनी है अपने राजस्थान और जयपुर के बारे में। जयपुर में बहुत सी चीज़ें हैं, नाहरगढ़ है, जयगढ़ है, आमेर का किला है, हवा महल है और जल महल है और सिटी पार्क है, कोचिंग हब जब अब बन रहा है पूरा, अशोक गहलोत जी ने ये स्टार्ट करवाया था। तो ये सारी चीज़ें हैं। जयपुर आओ कभी, ये वो शहर है, वो कहते हैं ना कि नहीं देखो जयपुरियो तो काई के काई के करियो आ, आ करियो, मतलब थे अगर जयपुर थे कुछ नहीं देखो ना तो की कौन करियो जिंदगी के मायने। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कि हाल ही में प्रदेश की किस सरपंच को अहिंसा अहिंसा समरता अहिंसा अहिंसा समरसता अवार्ड है वो दिया गया है, तो ये दिया गया है उषा कंवर को। इसका सही आंसर क्या है, उषा कंवर को है अहिंसा समरसता अवार्ड दिया गया है और ये नई दिल्ली के अंदर दिया गया है और ये सांकड़ा गांव की क्या है, सरपंच है। अब एक इसमें आया है नीरू यादव, तो इनके बारे में याद रख लें। नीरू यादव जो अपने झुंझुनू शेखावटी के लांबी अहीर गांव की है, जिसे हॉकी वाली सरपंच भी कहते हैं, और इन्हें लंदन में अवार्ड से नवाजा गया है और ये हॉकी खेला था और बहुत ही शानदार तरीके से है ये अपने सरपंच पद का इस्तेमाल करते हुए, उन शक्तियों का यूज करते हुए वहाँ गांव का विकास कर रहे हैं, तो इसलिए इन्हें नवाजा गया था। तो याद रख लेना, वो उषा कंवर और नीरू यादव के बारे में क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, कल भी अपन ने एक हिस्ट्री रिलेटेड क्वेश्चन देखा था, हर दिन एक क्वेश्चन मैं लेके आऊँगा जो योजना से रिलेटेड होगा। Mahatma Gandhi English medium school योजना कब शुरू हुई थी? देखो इस तरीके से ही आजकल ऑप्शन आते हैं। तो Mahatma Gandhi English medium school है वो कब प्रारंभ हुई? तो अगर आपको पूछा जाए तो 19 जून 2019 को प्रारंभ हुई थी। उन्नीस उन्नीस उन्नीस, उन्नीस जून उन्नीस सिक्स उन्नीस, उन्नीस जून 2019 को है ये Mahatma Gandhi English medium school है वो अशोक गहलोत जी ने शुरू की थी। तो ये याद रख लेना है। अपन कल भी देखा था, कल अपन ने क्या देखा था? कल मैंने आपको बताया ही था बजट के बारे में कि पहला प्रदेश का पहला पेपरलेस बजट है वो 2021-22 में, और पहला जेंडर बजट कब किया गया था 12-13 के अंदर, और कृषि बजट दो सीटी के अंदर पूछा गया था 2022-23 का था, और 2024 की थीम भी बताई थी आपनो अग्रणी राजस्थान, और पहला हरित बजट कौन सा होगा जो आगे आएगा 2025-26 वाला। ठीक है, कोई दिक्कत? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कि हाल ही में, जो आज का लास्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय महिला टीम ने एशियाई टेबल टेनिस, टेनिस ये यहाँ पर टेनिस कर लेना, माफी चाहूँगा, टेबल टेनिस में कौन सा पदक जीता? तो अभी है वो कांस्य पदक जीता, जापान को हराकर है इसने कांस्य पदक जीता है। उप विजेता जापान रही है और विजेता कौन रही है? तो अपने इसमें वैसे उप विजेता विजेता तो नहीं कह, कह सकते अपन, क्यों? क्योंकि उप विजेता तो वही होते हैं ना जो रजत मिलता है और वह फर्स्ट सेकंड थर्ड वाले, बाकी तो सब हारते ही है। तो ये याद रख लेना, बस हराया किसको है ये याद रखना है, जापान को हराया। और ये आयोजित कहाँ हो रही है एशियाई टेबल टेनिस चैंपियनशिप? तो कजाकिस्तान के अस्ताना के अंदर हो रही है। चलो ये लास्ट डोज का क्वेश्चन था, काफ़ी लोगों ने सही आंसर दिया। एफएसएसआई फूड सेफ्टी इंडेक्स में प्रदेश का है वो कौन सा स्थान है? छठा है, वो छठा ही संस्करण है। काफ़ी लोगों का आंसर सही था, सभी का तहे दिल से शुक्रिया। और ये वापस ऑपरेशन सेवरा किससे संबंधित है आप सभी के सामने ये हाजिर है, आप इसका आंसर मुझे ज़रूर दीजिएगा। और ये अब हरियाणा बीएसटीसी के फार्म मैं हमेशा बोलता ही हूँ, कोई भाई बंधु है तो बता दीजिए, किसी बेचारे का साल बर्बाद ना हो तो कॉन्टैक्ट कर लीजिए एक बार इन जो डिस्प्ले पर नंबर है उनके हेल्पलाइन नंबर पे। और अभी फॉर्म है वो स्टार्ट हो गए हैं। तो ये अपनी क्लास कंप्लीट हो गई। अगर ये क्लास आपको पसंद आई है तो अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर कीजिएगा। मुझे आशा है आप ये क्लास शेयर करोगे और परिष्कार परिवार को बड़ा बनाने में मेरा सहयोग करोगे। ये मेरी खुद की क्लास नहीं है, ये आपकी अपनी क्लास है, हमारी क्लास है, अपनी क्लास है। मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, आप सभी के पॉजिटिव सपोर्ट की वजह से ही है, पॉजिटिव एनर्जी की वजह से ही है मैं मेहनत करता हूँ और आप सभी के सामने क्वेश्चन इकट्ठा करके ले आता हूँ। देखो ज्ञान और नॉलेज अगर मिल देखने चाहिए तो आप कहीं पे भी मिल सकते हो, लेकिन ये जरिया है एक क्लास जो आपको मेरे से और मेरे को आपसे जोड़े रखता है। तो इसी के साथ मैं आप सभी से इजाज़त चाहता हूँ। कल वापस मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और धन्यवाद।